दोस्तों देखिए, एक बहुत ही सक्सेसफुल हम कह सकते हैं कि प्रदर्शन किया गया लखनऊ और प्रयागराज दोनों ही जगहों पर, और जो भी छात्र इससे संबंधित प्रिपरेशन कर रहे थे, लाखों की संख्या में लोग निकल कर आए बाहर। अगर UP RO की बात करें तो करीब 10 लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, और यूपी पुलिस जिसका पेपर आउट हुआ उसके करीब 50 लाख से ज़्यादा लोग फॉर्म फिल किए थे। तो टोटल अगर हम देखें तो करीब 60 लाख लोग हो जाते हैं जो इस दो पेपर लीक से प्रभावित हुए हैं। ये एक बहुत बड़ी संख्या है और बहुत बड़ी संख्या में लोग बाहर भी निकल कर आए हैं। कल से हम देख रहे हैं प्रदर्शन हो रहा है। लखनऊ की बात करें तो लखनऊ के इको गार्डन में फ़िलहाल प्रदर्शन किया जा रहा है। यूपी पुलिस का जो पेपर है उसको कैंसिल कराने को लेकर और दोबारा एग्ज़ाम कराने के लिए मांग की जा रही है। जबकि UP RO एग्ज़ाम की बात करें तो इसका भी पेपर हमने देखा था कि सुबह सुबह नौ बजे के आसपास उसका जो हम कहते हैं कि आंसर थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में निकल कर बाहर आ गया था, और वो बहुत सारे आंसर जो थे वो मिलकर मिलाने पर हमें बिल्कुल साफ पता चल रहा था कि वो उसके आंसर थे। और UP RO के एग्ज़ाम को भी कैंसिल कराने की मांग की जा रही है, दोबारा एग्ज़ाम कराने के लिए मांग किया जा रहा है। अब UP RO पे थोड़ा सा बात करें तो देखिए, रात भर यहाँ प्रदर्शन देखने को मिला है और बहुत ही अच्छा सक्सेसफुल कह सकते हैं हम इस प्रदर्शन को। और अभी भी लोग वहाँ जमे हुए हैं, जिसका हमें देखने को मिल रहा है कि बहुत सारा बेनिफिट है। आगे देखिए, अभी गवर्नमेंट की तरफ से कोई अनाउंसमेंट अभी तक तो नहीं किया गया है, लेकिन हमें उम्मीद है कि गवर्नमेंट इससे रिलेटेड कुछ अच्छे निर्णय ज़रूर लेगी। फ़िलहाल लोग अभी भी यहाँ पे जमे हुए हैं और ये एक हमारे लिए अच्छी बात है। जो भी हमारे मित्र और जो भी दोस्त यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आभार, और उनकी जो मेहनत है ज़रूर रंग लाएगी। ट्विटर की बात करें तो देखिए, ट्रेंडिंग कराया जा रहा था कल ही और अभी भी फ़िलहाल ये ट्रेंडिंग चल रहा है। ये अभी आज की बात करें तो 24 फरवरी और ये दोपहर के 12 बजे के करीब ये जो स्क्रीनशॉट है वो लिया गया है ट्विटर से, और यहाँ 5 लाख से ज़्यादा देखिए ट्वीट किए गए हैं। इसके अलावा प्रयागराज भी यहाँ पे अभी ट्वीट पे चल रहा है। बहुत ही अच्छा यहाँ रिस्पॉन्स है ट्विटर पे भी। सोशल मीडिया की बात करें तो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है सोशल मीडिया से। कल की बात करें तो कल देखिए, कल हमने 4 लाख से ज़्यादा ट्वीट किया यहाँ पे, और यूपी पी पेपर एग्ज़ाम और यूपी प्री ये सारे एग्ज़ाम, UP RO, ये सारे तीनों के तीनों ट्रेंडिंग पे चल रहे थे। चार चार पाँच पाँच लाख ट्वीट किए गए हैं इससे रिलेटेड।
इसके अलावा अगर हम डिजिटल मीडिया की बात करें, प्रिंट मीडिया की बात करें, तो उन्होंने भी हमारा पूरा सहयोग दिया। बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स, चाहे अमर उजाला हो, दैनिक जागरण हो, उन सभी ने इन चीज़ों को प्रकाशित किया, बड़े स्तर पर प्रकाशन किया गया इसका। और इन्होंने भी कहा कि जो भी बच्चे डिमांड कर रहे हैं वो जायज़ है और कोचिंग संस्थान जो है वो भी इसका सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा दुनिया के जो अच्छे अच्छे यहाँ पे फ़िलहाल यूपी में यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ से भी हमें प्रदर्शन और जुलूस देखने को मिला है। तो ओवरऑल कहें कि एक अच्छा प्रदर्शन आप सभी के द्वारा यहाँ पे किया जा रहा है और आपका तहे दिल से धन्यवाद। और ऐसे ही लगे रहेंगे अगर हम तो ज़रूर ये एग्ज़ाम फिर से कंडक्ट कराने पे गवर्नमेंट मजबूर होगी। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों, और आगे भी मैं अपडेट करता रहूँगा आप लोगों को।